नमस्कार दोस्तों मैं रिना आपके अपने चैनल रिना की चैनल रेस्वियन डॉक्सों सागत करते हूं तो कार्टिक मा हैं सबसे पवित्र महीना अगर हम 12 महीनों में से मानते हैं तो कार्टिक का महीना पहला ऐसा शुब दिन है जो की पूरे महीने भर इसमें काफे महतों अगर में बहुत ही धन्वान सावकार रहता था उसके घर में धन की कमी नहीं थी परन्तु वह बहुत दुखी था क्योंकि उसके कोई पुत्र नहीं था वह इसी चिंता में दिन-राथ दुखी रहता था पुत्र की कामना के लिए वह प्रतेक सोंबार शिव जी के वृत और आपका अनन्य भक्त है, सदेव आपका व्रत और पूजन बड़ी शद्दा से करता है, आपको इसकी मनोकामना पूर्ण करनी चाहिए, शिव जी ने कहा कि हे पार्वती यह संसार कर्म चेतर है, जैसे किसान खेत में जैसे बीज भोता है, वैसे ही फसल कारता है, इसी तरह से मन अगर इसको किसी प्रकार का दुख है, तो उसे आपको अवश्य दूर करना चाहिए, आप तो सदेव अपने भक्तों पर दयालू होते हैं, और उनके दुखों को दूर करते हैं, यदि आप ऐसा नहीं करेंगे, तो मनुश्य आपका पूजन बरत क्यों करेंगे, तो माता प अगर की हे पार्वती, इसके कोई पुत्र नहीं है, इसके इसी चिंता में यह आती दुखी रहता है, अब इसके भाग्य में पुत्र नहीं होने पर, मैं इसको पुत्र की प्राप्ती तो दे सकता हूं, परन्तु वह भी 12 वर्सक जिवित रहेगा, इसके पश्याद वह मृत प्राप्त हो जाएगा, इसके अधिक में इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता हूं, माता पार्वती और भगवान शिव का यह वारतालाव सावकार सुन रहा था, तो इससे सावकार को नहीं तो प्रसंता हुई और नहीं दुख हुआ, वह पूरु की समय शिव जी का व्रत त स्त्री गर्व अति हुई, घर में बहुत धूम धाम से खुशिया मनाए गई, लेकिन सावकार के मन में तो था कि वह तो के ओल 12 वर्ष तक जिंदा रहेगा, उसके बाद में उसकी कोई भी आयू नहीं थी, तो अब जब बालक 11 वर्ष का हो गया, तो बालक की माता ने पिता से उसके विवा करने के बाद कई, अब सावकार बोला कि अभी तो इसको पढ़ाई लिखाई के लिए काशी भेजो, फिर उसके बाद में इनका विवा करेंगे, अब सावकार ने बालक के मामा को बुला को उसको बहुत साधा धन देकर बालक को काशी पढ़ने भेजे, अब बात कर लिए तो राजकुमार को देखा तो उनके मन में विचार आया तो ऐसे मन में विचार करके राजकुमार के पिता ने उस लड़के और उसके मामा से बात कर ली अब दोना जाया और राजी हो गए दूले का बेश बना के उनको कपड़े पहना के घोड़ी पर बिठा दिया अब कन्या के द्वार पे पहुचे तो सभी कारे उनकी प्रसंता से पूर्ण हो गए अब राजकुमार के पिता ने सूचा कि यदि विवा का कारी भी उसी लड़की से करा दिया जा तो उसके राजकुमार की चुनरी के परले पर लिख दिया कि तेरा विवा मेरे साथ हुआ है परंतो जिस राजकुमार के साथ तुझे भेजेंगे वो तो खुदी का आना है अब मैं काशी जी पढ़ने जा रहा हूँ अब सेट की लड़के के जाने के पच्चा राजकुमा मेरा विवा इसके साथ नहीं हुआ मेरा विवा तो जिसके साथ हुआ जो काशी जी पढ़ने गया है अब राज कुमारी के माता पिता ने अपनी कन्या को विदा नहीं किया और बारात वापस चाली गई अब उदा सेट का लड़का मामा काशी पहुंचे अब वहां जाकर उन् उन्दर जाकर सोजा थोड़ी देर में उनके प्राण निकल गए जब उसके मामा ने कहा कि उसका भांजा म्रत पड़ा तो रोना पीटना मचा दूंगा तो यग्या का काम अधूरा रह जाएगा अब यग्या का कार्य जैसे ही समाप्त हुआ तो समने रोना पीटना कीजिए जब शिव पारवती वहां पहुचे तो उन्होंने पाया कि वहा एक लड़का था उसको आपने वरदान से उत्पन हुआ है तो शिव जी ने कहा कि है पारवती इसके आयू इतनी ही थी वह भोग चुका है तो पारवती जी ने कहा कि हेना इस बालक को और आयू दे दो नहीं तो इसका माता पिता तडब तडब करी मर जाएंगे माता पार्वती के बार बार आग्या करने पर शिवजी ने उसको जीवन का वर्दान दिया शिवजी की क्रिपास से उसका लड़का जीवित हो गया अब इसके बाद में माता पार्वती केलाश परवत चले गए शिक्षपून होने पर जब लड़का और उसके मामा यग्य करते हो ब्रामनों को भोजन कराते वी दक्षना देते वी घर की और चले तो रासे में उसी शहर में आये और जहां उस लड़के का वहां की राजकमारी से विवा हो रहा था वहां जाकर उन्होंने यग्य प्रारम किया लड़के के ससूर जी आये राजग ने उनको पहचान लिया महल में ले जाकर उनके आवगत की जैसे दास दासियां सहीत आदर पूरवक अपनी राजकमारी और जमाई को विदा दिया वहां से विदा होका सेट का लड़का अपने मामा वो पतनी सहीत उसी तरह यगे कए ब्रावनों को भोज कराते वे दक्षना देते वे अपने घर के लिए चले गए घर जाकर लड़की ने अपने मातपिता को सारी बात बताई इससे वे बहुत ही प्रसंड हुए शिव पार्वती जैसे आपने सेथ और उसके परिवार को दिया प्रस सभी को देना सुमाय व्रत कता कहने सुनने हुकारा देने मालों को सब को देना ये थी आज की सुमाय की व्रत कता